नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ है। आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। सो दोस्तों, आज की यह भर्ती एग्रीकल्चर विभाग की ओर से आ चुकी है, जो कि आपके लिए केवल दसवीं पास है। आपका एग्जाम भी यहाँ पर नहीं होगा और ना ही आपकी यहाँ पे फीस लगने वाली है। सो दोस्तों, यह आपके लिए बिल्कुल सीधी भर्ती रहने वाली है। अगर आप दसवीं पास हैं और आप 45 साल से कम हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका सिलेक्शन जो है इंटरव्यू के आधार पर होगा। सो दोस्तों, ऐसी सारी जानकारी हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंत तक देने वाले हैं। सो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, अब बात की जाए आपकी यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में। सो यह भर्ती आपकी national innovations in climate resilient agriculture की ओर से आ चुकी है, यानी एन आई सी आर ए की तरफ से। यहाँ पे जो है ये क्लाइमेट की ओर से जो, जो एग्रीकल्चर विभाग का एक डिपार्टमेंट होता है उसके अंदर आपकी ये भर्ती आ चुकी है, जो कि पोस्ट नेम की बात की जाए तो स्किल्ड स्टाफ की आ चुकी है। इंटरव्यू आपका 17/8/2022 को होगा, जिसमें आपको जाना है, आपको इंटरव्यू देना है और सीधा आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। सो दोस्तों, अब बात की जाए आपका इंटरव्यू कहाँ पर होगा। सो ये इन्होंने एड्रेस दे रखा है यहाँ पे जो है Mandapam regional centre of I C A R, यहाँ पे जो है मरीन, यहाँ पे जो इनका आपको रामानंथापुरम आपका जो डिस्ट्रिक्ट है तमिलनाडु के अंदर, वहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा। एक बार आप इस एड्रेस को जरूर नोट कर लीजिएगा। तमिलनाडु की ओर से यह भर्ती आ चुकी है जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की है, और आपका जो एज का कैलकुलेशन रहेगा वो 20 साल से लेके आप 45 साल तक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों, एक बार इस भर्ती के लिए ज़रूर अप्लाई करेगा। और अगर आप तमिलनाडु से हैं सो दोस्तों आपको यहाँ पे जो है अलग से कैटेगरी वाइज छूट भी दी जाएगी। अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी या अदर कैंडिडेट्स हैं तो भी आपको यहाँ पे छूट दी जाएगी, जो कि इन्होंने यहाँ पे साफ-साफ दे रखा है। अब बात की जाए आपकी सैलरी की, सो दोस्तों सैलरी आपकी यहाँ पे काफ़ी हैंडसम रहने वाली है, जो कि पंद्रह हज़ार रुपये इन्होंने रखा है। सो पंद्रह हज़ार काफ़ी हैंडसम सैलरी होती है दोस्तों दसवीं पास के लिए, केवल दसवीं पास जो इन्होंने दे रखा है। यहाँ पे आपका जो पैलेस ऑफ पोस्टिंग की बात की जाए तो आपका जो है मंदापम कैंप के अंदर आपकी यहाँ पे जो पोस्टिंग रहने वाली है, वहीं पे दोस्तों आपकी ये भर्ती जो संपूर्ण प्रक्रिया भी होगी और वहीं आपका जो जॉब लोकेशन रहने वाला है। सो दोस्तों यहाँ पे आपको जो है कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, यह जो फिश आइडेंटिफिकेशन के अंदर या बायोलॉजी के अंदर या फार्मिंग को दोस्तों आपको जो है दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है वॉक इन इंटरव्यू आपका रहने वाला है, आपका एग्जाम यहाँ पे नहीं होगा, आपका सीधा डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। सत्रह आठ दो हज़ार बाईस को सुबह दस बजे आपके इंटरव्यू होंगे। सो दोस्तों ये इनके यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी दे रखे हैं, आपके फिर भी कुछ डाउट्स रहते हैं तो आप हमें वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। ये इनके नंबर है, आप यहाँ पे जो है कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए धन्यवाद।